हेलो गाइज, वेलकम टू माई न्यू वलोग और आज के इस वलोग में हम देखेंगे कि बीम स्टुडेंट की कोलेज लाइफ कैसे होती है तो गाइज, अभी हम रेडी हो चुके हैं और नास्ता करके अभी हम चलते हैं कोलेज के लिए हेलो गाइज, तो अभी टाइम हो गया है 8.41 अभी हम पहुंच गए हैं कोलेज, यह हमारे कोलेज का है में गेट, काफी अच्छा दिन है यार, अच्छा फंसाइन हो चुका है, यह हमारे कोलेज की है बस, और यह है नैशनल आयरवेदिक होस्पिटल, गाइज, जल्दी से चल गाइज, वेलकम तो आवर कोलेज, इस आवर कोलेज, इस आवर ओडिटोरियम और लाइब्रेरी, है दोग साब आ रहे है, पुड़मनी दोग साब, काफी अच्छा दिन है आज का गाइज, और हमने कोलेज के अंदर कर ली है, एंट्री, और अभी चलते हैं, हेलो गाइज, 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 अभी चलते हैं, अभी कलास का टाइम हो गया है, गाइज, यह हमारी कलास के लोकर हैं, और यहां हम अपने स्टडी मेटरियल, डाइसेक्शन किट, स्टैथोस्कोप और बुक्स वेरा कुछ भी रख सकते हैं, फाफी स्पेसियस है, गाइज, इस इस आवर ब्यूटिफल कलास, हमारे के लीच के लाइज, अभी टूर का प्लाइन कर रहे हैं, मार बैच के ऐख रिप जानी है, तो अभी यह नाम बगएरा लिख रहे हैं, देखते हैं क्या प्लाइन बढ़ता है, तीन दिन का ट्रीप है गाई इस दस तजार का टूर गरें काफ़ी ब्यूटीफुल सिन भी हमारी कलास से ये देखी जा सकती है सामने ओडिटोरियम और लाइबरेरी की बिल्डिंग है वो सामने इदर दिख रहा वो कोस्टल है उदर हर्बल गार्डन है येगा हुसके नहीं है गाईज अभी बज गए हैं 12 और अभी हम चल रहे हैं लाइबरेरी तो चलते हैं अभी काफी इन में खोफ फैला हुआ है और जैसे कि आप देख सकते हैं मारे जूनियर जी ने बताया थोड़ी देर में प्रिक साइन की स्टार्ट होने वारी है अभी सभी पढ़ने में लगे हुए हैं अभी सभी पढ़ने में लगे हुए हैं यह सामने है ओडिटोरियम यह इदर लाइबरेरी के अंदर काफी ज्यादा बुक रखी हुए इस सेक्शन में इसली आया हूँ क्योंकि मुझे मुझे अभी सर्च करते हैं दर से यह हमारे होन हार विदार थी इंजर एक्जाम्स के प्रिपरेशन करते हुए अभी हम है लाइबरेरी के अंदर एक कलास हमारी खाली थी अभी लंच हो गया है हेलो गाइज हेलो ब्रो और ब्रो कैसे हो नाइस ब्रो नाइस नाइस और रेट्थे हम खाली खाली डॉकर्स है नाम लोती है यह भाई अभी खाला ऑगा इसमें दय इसमें दयए इसमें दयए हुआ हुआ है खाण शाल तो हुआ है कि यह वाली देनी थी अब ही अब ही हमारे सियर साब आपको एक साहरी सुनाए पेस की जाए एक साहरी तो चल सलो के सुना दे उनसा रोगस तू दोस्वे सम्या है आगे रोगस तू दोस्वे सम्या है अरोगया था गाइज मुझे एक सलोग याद था बीमेस लाइफ में काफी ज्यादा सलोग हमें यादगरने होते हैं जैसे मैंने अभी आपको एक सुनाए यह जो तुम दिल के साथो ना दिमाद मालों से हर जाएगा अरे वाँ कोई जानी नहीं हम बेजरों का क्यात्त है, गत्ति है, क्यों बुच्ते हो। हमें बताना तो है नहीं अरजी किया है? हुआ ओए यह सुंतराणी निले हो भया दो यह सुंतराणी तेरी जील जैसे आखे देखकर डूब जाने का मन करता है तेरी जील जैसे आखे देखकर डूब जाने का मन करता है पर क्या करें दिल कमभथ है शाला महबबत करने से इंगरता है मुझ धराब गते है लंच टाइम में अभी लंच टाइम हो चुका है ओवर हम चलते हैं अभी फिजियो की प्रेक्टिकल अगाईज मिलते हैं फिजियोलोजी लैब में यह हमारे ओन हार स्टुटेंट्स दर लंच ब्रेक में भी पढ़ रहे हैं इंगरे को अभी अभी हो गई हमारी चुक्ति अभी चलते हैं तो गाईज हम घर पहुंचने वाले हैं कुछ ही देर में काफी अच्छा दिन रहा आजगा काफी ठक गया होगा दिना भी बाकी कुछ डिसाइडी करते हैं घर जाकर तो गाईज अभी स्टेडी टाइम हो चुका है थोड़ा स्टेडी करते हैं देन सोएंगे और फिर कल से यही सेंग रूटेन रिपीट होगी सो गाईज आज का व्लोग करते हैं इतर ही एंड और मिलते हैं अगले नए व्लोग में सो स्टे टून, कीप स्पोर्डिंग, लाइक, शेर और सब्स्राइब जुरूर करें